नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल हेल्थ टेक पे फ्रेंट्स आजम बात करेंगे बेटनेशाल यान आई येर ड्राफ के बारे में इस ड्राफ का क्या यूज है क्या फायदे है क्या नुक्सान है फ्रेंट्स पूरी जानकारी बहुत ही आसानी से मिल जाता है और बहुत ही बेटर वर्क है इस ड्राफ का तो आईए जानते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी तो प्रेंट्स अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा ले हैं ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे तो फ्रेंट्स बेटने साल यह ड्राफ जो की ग्लेसको कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और इसकी मार्केट प्राइस फ्रेंट्स 15 उपए है और यह 5 ml की पैकिंग में आता है आए जानते हैं इस ड्राफ के फायदे के बारे में कहां पे इसका योज होता है तो फ्रेंट्स यह आँख और कान दोनों के लिए होता है यदि आँख में कोई समस्या आ जाती है जैसे कि आँख लाल हो जाता है आँख से पानी न के लिए लाब दायक है जैसे कि कान में फुंसी हो गया हो या कान दर्द कर रहा हो या कान में कोई इंफेक्चन हो गया हो तो उसमें भी यह बहुत ही लाब दायक होता है आए फ्रेंट्स जान लेते हैं इसके डोज के बारे में इसको कैसे यूज करना है और कितना यूज कर तो फ्रेंट से इस डाप को दो दो बूद दिन में तीन से चार बार डाल सकते हैं या अपने डाक्टर के परामर्स के अंसार फ्रेंट से इस डाप को लेने से पहले अपने डाक्टर से परामर्स जरूर ले लेना चाहिए तभी इस डाप का यूज करना चाहिए तो फ्रेंट स इस डाप को खोलने के बाद इसके नौजल को बार-बार टच ना करें नहीं तो इंप्रेक्शन का खत्रा रहता है तो फ्रेंट्स ये सब कुछ साधानिया हैं जो की ध्यान देना चाहिए और आए फ्रेंट्स जान लेते हैं कुछ साइड इफेट के बारे में तो फ्रेंट्स इस डाप के बाशे तो कोई खाच साइट इफेक्ट नहीं है लेकिन किसी किसी को सरदर दिया एलर्जी की समस्या हो सकती है तो फ्रेंट्स अगर ऐसी कोई समस्या हो तो इसको बंद करके अपने डाक्टर से तुरण संपर करें और आज़े प्रेंट जान लेते हैं इस बिटनिशाल यान ड्राप के कंटेंट के बारे में तो इसमें बेटामेतसोन, सोडियम, फार्सपेट और नियोमाइसेन होता है जो कि बहुत ही बेतर बर करता है और बहुत ही अच्छा ड्राप है तो फ्रेंट्स यहती है हमारी आज की जानकारी बेड़नी साल यन ड्रॉप के बारे में तो आशा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सेयर करें और हमारे चैनल पर ना हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तो फ्रेंट्स मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ